नमस्कार दोस्तों, तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Adivera point पर। तो आज हम करने वाले हैं सीपीसीटी का जो सात अगस्त को शिफ्ट फर्स्ट हुई थी पेपर, उसका ये जो सात अगस्त को पेपर हुई थी शिफ्ट फर्स्ट में, तो उसका हम पेपर आज सॉल्व करने वाले हैं और पूरा डिटेल में देखेंगे आपको विद प्रैक्टिकल। और इसके अलावा यदि आपको आपको डाउट रहता है पूरा पेपर दिखेगा अंत तक, तब आपको पूरा समझ होगी। इसमें केवल हम कंप्यूटर के क्वेश्चन करेंगे जो लगभग बावन प्रश्न है लगभग। उसके बाद जो बचता है रीडिंग कंप्रहेंशन और आपका मैथ प्लस रीजनिंग का, उसको सेक्शन में एक अलग सेपरेट सेक्शन में रखेंगे। तो ये आपको देखेंगे, ये आपका थ्योरी लेक्चर होगा। इसके बाद प्रैक्टिकल में आपको बताएंगे सीपीसीटी में आप क्या क्या तैयारी करें ताकि आपका टाइपिंग स्पीड जो है स्पीड निकल जाए आराम से, हिंदी में वो भी और अंग्रेजी में भी। तो आज बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं। ये ऑफिशियल पेपर है सीपीसीटी की। इस बार सीपीसीटी ने इसमें <coughs> ये भी बता रखा है कि लेवल कैसा है और किस पार्ट से टॉपिक कवर है कवर करा है, सॉफ्टवेयर है, उसके अंदर का ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ये भी इन्होंने बताता रखा है। तो और अच्छी बात है आप लोगों के लिए, तो एक प्लस पॉइंट है आप लोगों के लिए। तो इसको भी साथ में देखते चलेंगे, हमने इसको एडिट नहीं किया हुआ है, तो इसमें मैंने इसमें लगा रहने दिया है पीडीएफ में, तो वैसे की वैसी जैसी है पीडीएफ उसी को देखते हैं। यहाँ पर पूरे आपको यहाँ पर इंग्लिश में मिलेगा, नीचे हम हिंदी में, तो हम हिंदी वाले सेक्शन में देखेंगे क्योंकि अधिकांश स्टूडेंट जो जुड़े हैं हमसे हिंदी मीडियम वाले जुड़े हुए हैं, तो दोनों को लेकर साथ में चलेंगे। कुछ जो सेक्शन हिंदी में नहीं लगता है तो उसको अपन इंग्लिश में देख लेंगे। पहला क्वेश्चन है कि वह हिस्सा जो सारे विकल्प दिखाता है आप विंडो पर काम करने के दौरान चुन सकते हैं, उसे क्या कहते हैं। तो सभी को पता है कि मेनू बार में सारे ऑप्शन हमारे रहते हैं। जो मेनू बार है उसमें आपके सारे ऑप्शन हैं। बेसिक सा क्वेश्चन आया था विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम से, इन्होंने यहाँ बताया भी कि इसका जो लेवल है वो ईजी लेवल है क्वेश्चन का, यहाँ पर लेवल भी बताया रखा है इन्होंने। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन ही कंप्लीट होता है। इसके बाद सेकेंड क्वेश्चन बढ़ते हैं, तो डिजिटल सिस्टम में सबसे छोटी इकाई, तो सभी को पता है बिट जो है सबसे छोटी इकाई होती है बिट। उसके बाद जो इससे बड़ी होती है वो क्या होती है, बाइट। ये दो क्वेश्चन में आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, देख लीजिए जहाँ तीन, ये देखिए तीन बड़ा रहेगा कि चार, तो सीधी सी बात है तीन छोटा रहेगा और चार बड़ा रहेगा। तो बिट जो है सबसे छोटी रहेगी, ये है बिट और ये है बाइट। इसका ऊपर भी यहाँ पर कन्वर्ट देखिए, ये देखिए बिट दिया हुआ है तीन, ये छोटी रहेगी बाइट। लोग इसी में कन्फ्यूजन होते हैं, टेक्स्ट और कैरेक्टर कोई इसमें काम ही नहीं है। बिट तो ये आपकी छोटी रहेगी। क्लियर? डाउट कहाँ भी हो आप पूछ लीजिएगा, मैं बताता चलूँगा। इसके अलावा कोई क्वेश्चन नंबर पर डाउट हो तो आप क्वेश्चन नंबर लिख के डाउट लिखिएगा तो उसको हम आपको सॉल्व करा देंगे। तो ये है कि अगला क्वेश्चन, थर्ड नंबर क्वेश्चन जो है कि पूछा है कि निम्न में से कौन सीपीयू का भाग नहीं है। ध्यान रखना, नहीं वाले क्वेश्चन और हाँ वाले क्वेश्चन में देखिए ना हाईलाइट भी क्या है, गलती यहीं करते हैं आप, आपको सब पता रहता है लेकिन आप जल्दबाजी में क्वेश्चन को गलती यहीं कर जाते हैं कि नहीं है। इन्होंने पूछा नहीं है सीपीयू का। A L U arithmetic logic unit बिल्कुल है, मेमोरी स्टोरेज यूनिट भी है और कंट्रोल यूनिट भी है। डिस्क ड्राइव, ये डिस्क ड्राइव इसका पार्ट नहीं है सीपीयू का, ठीक है ना। डिस्क ड्राइव जो आपका पार्ट इसका सीपीयू का नहीं है।
अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है चौथा चौथा क्वेश्चन है, हार्ड डिस्क में प्रत्येक क्षेत्र का आकार कितना होता है? सभी को मालूम है कि पाँच सौ बारह बाइट्स होता है। सभी में बाइट से कंफ्यूज करने के लिए आपको यहाँ पर बाइट की जगह बिट्स भी दे सकते थे, पाँच सौ बारह बिट्स, तो आप उसमें कंफ्यूज नहीं होना बाइट से। इसकी जो है यूनिट भी ध्यान से पढ़ना, नीचे ऑप्शन में दे दे सकते थे तो आप कंफ्यूज हो सकते थे उसमें। अगला प्रश्न है चौथा, एक जब आपके कंप्यूटर पर इंस्टॉल किया जाता है तो आप इसे ऑनलाइन चैट करते समय अपने आप को एक दोस्त को लाइव वीडियो रिले करने की अनुमति कब देते हैं? भाई जब कोई आप दोस्त से आप चैटिंग कर रहे हैं, मान लीजिए आप यहाँ पर हैं और एक दोस्त आपका यहाँ पर है, हैं, तो आप दोनों चैटिंग कर रहे हैं तो आप दूसरे एक दूसरे का फेस कब देख पाएंगे? जब प्रिंटर को आप ऑन करेंगे कि स्कैनर को, माइक्रोफोन को। माइक्रोफोन ने आपका आईडी फॉर्म में तो चल ही रहा है, तो आपको वेब कैम को स्टार्ट करना पड़ेगा, रिले करने की अनुमति देनी पड़ेगी कि एक्सेप्टेड, कि हमारा वेब कैम आप अनुमति ले लीजिए ना, एक्सेप्टेड, तब आप उसको कर पाएंगे कन्वर्ट। तो इसका आंसर हो जाएगा वेब कैम। सरल सरल से प्रश्न, टफ ज़्यादा प्रश्न नहीं पूछे गए इसमें। अगला पूछा गया कि निम्न में से कौन सा प्रिंटर का प्रकार नहीं है? तो भाई लेजर प्रिंटर होता है, थर्मल इंकजेट, ऑटोमेटिक कोई प्रिंटर नाम का प्रिंटर होता ही नहीं है। क्या ऑटोमेटिक प्रिंटर? लेजर, थर्मल, और इसमें लेजर सबसे फास्ट प्रिंटर होता है, ये भी आपको याद रखना ना। और ऑटोमेटिक कोई प्रिंटर इसमें है नहीं। इसमें भी देखिए नहीं वाला क्वेश्चन पूछा गया, नहीं नहीं आप आप प्रिंटर आप लिखेंगे लेजर, आंसर टिक करके आ गया, तो आपका ये एग्जाम में मानिए कई लगभग पचास से साठ प्रतिशत स्टूडेंट इसी कारण ये एग्जाम जो है इसका थ्योरी सेक्शन नहीं गई, क्योंकि नहीं नहीं आप ये सीपीसीटी का कोई भी एग्जाम देखिए आप, उसमें इस प्रकार के क्वेश्चन में आपको फंसाने का प्रयास करा जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्रोग्रामर द्वारा लिखे गए प्रोग्राम निर्देशों को उस भाषा में परिवर्तित करते हैं जो कंप्यूटर समझते हैं, प्रक्रिया क्या कहलाती है? सीधी सी बात है, जो कंप्यूटर समझेंगे उसमें हम ट्रांसलेट करेंगे कि नहीं करेंगे? ट्रांसलेट, आज आपको हिंदी भाषा समझ में आती है तो आप इंग्लिश में क्या करेंगे? इंग्लिश भाषा है कोई समझता है तो आप क्या करेंगे? ट्रांसलेट करके देंगे। ऐसे कंप्यूटर जो है वो मशीनी भाषा समझता है तो उसको ट्रांसलेट कर देते हैं अपन, तो उसको ये ट्रांसलेटर करेगा। सिंपल सा प्रश्न था इसमें। अगला प्रश्न है दो हज़ार सोलह M S Office M S Word दो हज़ार सोलह का प्रश्न है, फाइल को खोलने, सेव करने, प्रिंट का बंद करने के लिए कौन कमांड होता है? तो फाइल कमांड। आपको पता होगा ऊपर यहाँ रिबन दिया रहता है आपका एक मेनू बार में, वहाँ पर एक फाइल ऑप्शन रहेगा, फाइल या एडिट, इंसर्ट, ऐसा कुछ ऑप्शन रहते हैं। आपको फाइल में आता है यहाँ पर न्यू, ओपन, सेव और सेव एज। सेव एज का मतलब होता है कि आपको किस फोल्डर में करना है, save direct automatically default save हो जाएगा। तो वो ऑप्शन आपको कहाँ मिलता है? तो वो आपको मिलता है फाइल ऑप्शन में। कहाँ मिलता है? फाइल ऑप्शन में। That is right answer. अगले प्रश्न पर देखते हैं।
अगला प्रश्न है, उच्च पोर्टेबल डिवाइस जो इनपुट कमांड और डेटा की स्टाइलस या पेन को समर्थन देते हैं। तो पता है आपको टैबलेट या पीसी, जो टैबलेट या पीसी आते हैं उस पर आप पेन से लिखते हैं कि नहीं लिखते, छोटा पेन टैबलेट रहता है उसमें, इससे आप उस पर लिख सकते हैं, तो ये टीवी इसमें रहता है। नोटबुक पढ़ने के लिए है आपकी, लैपटॉप और डेस्कटॉप, इसमें ये सुविधा कहीं रहती है, लेकिन अधिकांशतः टैबलेट पीसी जो है उसमें आप स्टाइलिश पेन के उपयोग का समर्थन आप इसमें देते हैं, तब इस पर इसी के लिए फेमस है। अब एक अगला क्वेश्चन है, पीसी को कोल्ड बूट करने के लिए किस डिस्क का उपयोग किया जाता है? तो सिंपल सा है कि सिस्टम डिस्क का उपयोग किया जाता है। कौन से सिस्टम डिस्क? और सेटअप डिस्क जो है उससे आप सारा सेटअप करेंगे। डायग्रोफोमेट डायग्नोस्टिक डिस्क में क्या करेंगे, जो भी प्रॉब्लम्स वगैरह होती हैं आपको आ, वीडियो आ, या आपको कोई ड्राइव में प्रॉब्लम है तो उसका इसमें आप इसमें यूज़ करेंगे। प्रोग्राम डिस्क जो भी आपके सॉफ्टवेयर वगैरह रहते हैं उसमें इसका यूज़ होता है। और कोल्ड बूट करने के लिए आप इसको यूज़ इसमें यूज करेंगे। और वार्म बूट क्या कहलाता है, यदि क्वेश्चन आपसे पूछ ले कि वार्म बूट क्या कहलाता है, तो पहले से कंप्यूटर जब ऑन रहता है और उसको आप रीस्टार्ट करेंगे ऑन कंप्यूटर को, तो वो कहलाएगा आपका वार्म बूट, गर्म बूट हिंदी में कहेंगे, वैसे अधिकांशतः आप इसको याद रखें वार्म बूट, और ये है कोल्ड, ठीक है। तो इसमें किसका यूज होता है, सिस्टम डिस्क का उपयोग होता है। अगला प्रश्न देखेंगे यहाँ पर कि मेमोरी और सीपीयू, मेमोरी जो है सीपीयू और मेमोरी के बीच किसको रखा जाता है। तो मान के चलिए ये सीपीयू है और एक ये मेमोरी है, आपकी मेमोरी है। अब जब आप सीपीयू से कोई काम लेंगे तो वह मेमोरी के पास जाएगा। इन दोनों के बीच में कौन रहता है, तो इनके बीच में रहती है कैश मेमोरी। ये सबसे फास्ट मेमोरी होती है। कैश मेमोरी ये जब आपने देखा हो कंप्यूटर में कभी कभी आप कुछ चीज़ चलाते हैं तो वो एक उसकी कॉपी फाइल बना के रखता है कि आप बार बार रिसर्च कर रहे हैं तो हमें सीधी मेमोरी में ना जाके उसकी कैश फाइल यहाँ बना कर रखता है। कभी कभी आप कंप्यूटर बहुत चलाते हैं तो स्लो हो जाता है, तो इसको आप क्लियर करते हैं तो ये भी अलग हो जाती है, फिर डायरेक्ट इससे लेता है या इस पर लोड कम हो जाता है। बाकी फास्ट होती है काफ़ी, आप में इसमें होगी कैश मेमोरी का उपयोग। अगला प्रश्न जो है ये सिंपली है, स्कैनर फिल्टरों का उपयोग प्राथमिक यूज रंगों के रंगों के घटक को अलग करने के लिए होता है। तो सीधी सी बात है, इसका उत्तर है रंगों के लिए। अगला जो है हमारा प्रश्न, एम एस एक्सेल में कौन सा फंक्शन किसी ऑक्टल संख्या को डेसिमल में परिवर्तित करता है? ऑक्टल संख्या को डेसिमल में, ऑक्टल को क्या में करना है, डेसिमल में करना है, तो सीधी सी है oct to decimal function use करेंगे। ऑक्ट टू डेसिमल, यहाँ टू लग जाएगा, टू का ऐसे लिखते हैं तो उसको ऐसा नहीं लिख के टू फंक्शन का अपन इसमें यूज़ करेंगे। इस पर पूरा फंक्शन का एम एस ऑफिस का हम आपको वीडियो लाने वाले हैं। यदि इस पर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहता है तो M S Excel, M S Office और एम एस पावर पॉइंट तीनों के जो क्वेश्चन आते हैं आपकी, चाहे व्यापम के एग्जाम हो और चाहे आपकी M P P S C में उतना ज़्यादा नहीं पूछा जाता, लेकिन यूनिट नाइन थोड़ी उसकी अलग है, और आपकी सी पी सी टी में जितने भी क्वेश्चन बनेंगे। इसके बाद आपका जो कौशल विकास संचालनालय की भर्ती होती है, आप कैलेंडर में डली हुई व्यापम की, उसमें भी आप इसके क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं, सारे फार्मूलेज आपको बता दिए जाएंगे। और कन्वर्ट कैसा करा जाता है वो भी सर आपके लिए बता दिया जाएगा। Octal to binary, binary to केवल हेक्साडेसिमल, बाइनरी, ऑक्टल, हेक्साडेसिमल और डेसिमल, जितने भी हैं आपके हैं सारे बता दिए जाएंगे। अभी आप केवल इतना याद रखें। इसमें ओपन ऑफिस कैल्क में function I C E R R O N A का क्या आउटपुट होगा, तो ये ट्रू आउटपुट होगा। इसका भी हम आपको जब एम एस ऑफिस एक्सेल पढ़ाएंगे तो उसमें आपको सारा कुछ इसमें बता देंगे। फंक्शन का आउटपुट आउटपुट क्या होगा, तो उसमें ट्रू। विंडोज एट में फैक्स एवं स्कैन तक पहुंचने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है, तो डब्ल्यू एफ एस कमांड का उपयोग किया जाता है। डब्ल्यू एफ एस कहाँ फैक्स और स्कैन दिख रहा है आपको, डब्ल्यू से विंडोज, एफ से फैक्स और एस से स्कैन। प्रिंटर क्या है, सीधी सी बात है, आउटपुट डिवाइस है। सिंपल सा क्वेश्चन है, जो आपको आउटपुट दे इनपुट। माउस क्या है, इनपुट डिवाइस है। प्रिंटर क्या है, output device. Mouse input device है। सैंपलिंग रेट डिजिटल छवि के रेजोल्यूशन को निर्धारित करती है, तो ये स्थानिक स्पेशियल, ये जो चार प्रकार, इसको हम आपको बता देते हैं, ये चार प्रकार की होती है जो सैंपलिंग रेट डिजिटल छवि के लिए, ये चार प्रकार की होती है सैंपलिंग रेजोल्यूशन के लिए। तो जो आप मैप मैप में या सैटेलाइट वगैरह में यूज़ करते हैं इमेजिंग के लिए, उसमें इसका यूज़ होता है, तो उसको कहते हैं स्पेशियल। तो बताते हैं, तो ये देखिए जो स्पेशियल इमेज रेजोल्यूशन है वो आपके चार टाइप के होते हैं, स्पेशियल, स्पेक्ट्रल, रेडियोमेट्रिक और टेम्पोरल। अब मान के चलिए आपको कोई इमेज दिखाना है, ये लैंड है, यहाँ ऊपर से सैटेलाइट से कोई आप इमेज दिखाएंगे, इधर से नीचे आपकी इमेज आएगी, तो कितने पिक्सल पर वो है वो उसकी क्वांटिटी दिखाए। मान के चलिए तीस बाई तीस का है या चालीस बाई चालीस का रेजोल्यूशन है, तो वो इसमें आपका दिखाएगा।
ये सेलेक्ट, ये इससे तीस बाई तीस का रेजोल्यूशन आपका लो रेजोल्यूशन होगा, लो लो रेजोल्यूशन, जो कि स्पेक्ट्रल की बात कर रहे हैं हम इसमें। और इसके बाद जो है one metre into one metre का जो आपका है हाई रेजोल्यूशन होगा। आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि क्या होगा, तो ये आपका हाई रेजोल्यूशन होगा, ठीक है। तो ये one metre into one metre का, तो रफ करके फिर से बताते हैं, one metre into one metre का जो आपका हाई रेजोल्यूशन होगा, one metre into one metre का क्या होगा, हाई रेजोल्यूशन, हाई। और तीस इंटू तीस का कितना हो जाएगा आपका लो रेजोल्यूशन। उसमें आपका आता है स्पेक्ट्रल की, स्पेक्ट्रल, रेडिपेक्ट्रल, रेडियोमेट और टेम्परल। तो ये जो है तीनों चार इसके टाइप होते हैं, आ, बाद में हम इस डिटेल में देखेंगे, अभी आपको बता दिया इतना, बाकी जो इसके हैं बाद में देखेंगे इसको। तो यहाँ से आपके लिए ये समझ में आ गया, इसका आंसर ये है। आगे वाले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि वी पी एन का फुल फॉर्म क्या है। वी पी एन, वी पी एन तो वी पी एन का सभी को पता है, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, सेकंड वाले ऑप्शन में सही होगा। वी पी एन का यूज़ हम वहाँ करते हैं जहाँ हमें कोई <coughs> नेटवर्क कैसा रहता है, फिजिकल, आपका कोई एक एड्रेस होता है, ऐसे में आपका वर्चुअल एड्रेस बन जाता है। तो ये अधिकांशतः जो है हैकर वगैरह यूज़ करते हैं। ये आपको एड्रेस मंथली या ईयरली पेमेंट पर मिलता है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। इसमें आपकी डिवाइस की इन्फॉर्मेशन सेव नहीं हो पाती है। जो आपका एक एड्रेस रहता है हर डिवाइस का, जैसे आपका मोबाइल ही है, लैपटॉप हो गया, पी सी, कुछ भी होगा, तो उसका एक पर्टिकुलर I P address रहता है, उसी से पुलिस वाले जो साइबर क्राइम वाले हैं उसी को ट्रेस करते हैं। इसमें ये वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क में आप कहीं से मान के चलिए कोई वेबसाइट है इंडिया जो चाइना में बैन है, चाइना में बैन, लेकिन चाइना का व्यक्ति क्या करना चाहता है, इंडिया की वेबसाइट को यूज़ करना चाहता है, लेकिन इंडिया वालों ने वहाँ बैन करके रखी है, तो वो किसका यूज़ करेगा, वी पी एन का यूज़ करके वो इंडिया की वेबसाइट को एक्सेस कर सकता है। ये उसमें परमिशन मिल जाती है। आजकल वर्चुअल सिम से भी देखा होगा आपने कि हैकिंग के मामले बढ़ गए हैं। अभी चार पाँच दिन पहले देखा होगा वर्चुअल सिम, इसका कंसेप्ट भी हम जानेंगे, वर्चुअल सिम भी यूज़ होने लगी है और वर्चुअल I D भी आजकल जी की जो भी हो रहा है, और आर बी आई भी इसके लिए ला रही है, वो वाला अपन डीप में नहीं जाने वाले जाना, ये इतना ही आपको याद रखना है। फुल फॉर्म इसका है वर्चुअल प्राइवेट नेट। अगला प्रश्न है कि सबसे तेज प्रिंटर कौन सा है। तो ऊपर हम पहले बता ही चुके थे आपको इसका कि सबसे तेज प्रिंटर कौन सा है, लेजर प्रिंटर है। अब इसमें क्या लिखा है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच आने वाले कंप्यूटर लेयर का नाम, तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर जिसे आप छू सकते हैं देख सकते हैं, सॉफ्टवेयर जिसे आप छू या देख नहीं सकते, ये केवल कंप्यूटर की यूटिलिटी मतलब फंक्शनलिटी को बनाते हैं, ये सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन होते हैं, प्रोग्राम उसी को मिलकर क्या कहते हैं, सॉफ्टवेयर बनते हैं उसी। तो उन दोनों के बीच में क्या रहता है, ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम मतलब कि आपका जैसे कि विंडो हो गया, विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, उबंटू हो गया, यूनिक्स हो गया, लिनक्स हो गया। ये लिनक्स यूनिक्स यूनिक्स क्या है, ओपन सोर्स, मतलब आप इसमें कोई भी एडिटिंग कर सकते हैं, अपने हिसाब से चला सकते हैं। ये फिक्स है माइक्रोसॉफ्ट का, इसमें आप कोई नहीं कर सकते चेंजेस। यदि आपको इसको चेंजेस करना है एम एस ऑफिस वाले में, तो फिर इस, आपको इसकी रूट डायरेक्टरी चेंज करनी पड़ेगी। जैसे मोबाइल में रूट डायरेक्टरी चेंज करके आपको दिखाते हैं कि हैक करना है कुछ भी, तो ये आप मत कीजिएगा, उसमें सिस्टम पूरा आपको एक्सपर्ट हो तो ही उसमें करें, इस पर आपको रूट डायरेक्टरी चेंज करनी पड़ेगी। लेकिन यूनिक्स में ऐसा कुछ नहीं है, आप कमांड के थ्रू इसमें सिस्टम सारा कुछ बदल सकते हैं और ओपन सोर्स है, फ्री है ये। अब अगला क्वेश्चन है कि प्रिंटर प्रिंट नहीं, देखिए फिर से नहीं वाला प्रश्न पूछा, नहीं कर रहा है तो निम्न में कौन सा सत्य नहीं है। नहीं है, मान के चलिए आप प्रिंट दे रहे हैं प्रिंटर से और वो काम नहीं कर रहा है, तो क्या कारण हो सकता है? प्रिंटर ड्राइवर कष्ट अक्षम हो सकता है, हाँ जी, क्या पूछ रहे हैं, नहीं, <coughs> तो आपको ये ध्यान देना है। पेपर जाम, हाँ हो सकता है। प्रिंटर डिफॉल्ट प्रिंटर के रूप में सेट नहीं है, ये भी हो सकता है कि भाई किस प्रिंट से, आपके मान के चलिए चार प्रिंटर लगे, अब किससे प्रिंट देना है वो समझ ही नहीं पा रहा, आपने बताया भी नहीं किससे प्रिंट चाहिए, है ना, तो वो भी आपको बताना पड़ेगा इसमें। कंप्यूटर माउस ठीक से काम नहीं कर रहा, तो ये कारण क्या हो जाएगा भाई, प्रिंटर काम नहीं कर रहा है आपका, तो माउस से इसका क्या लेना देना भाई, कोई लेना देना नहीं है। ये तीनों ऑप्शन हो सकते हैं कि डिफ़ॉल्ट सेट नहीं है, पेपर जाम है, अक्षम हो सकता है। डिफ़ॉल्ट मतलब ऐसा कि आपकी चलिए कंप्यूटर में एक दो तीन प्रिंटर कनेक्टेड हैं, अब वो किससे प्रिंट दे भाई, उसको थोड़ी पता कि इससे देना है वन टू थ्री से, तो डिफ़ॉल्ट ये इसका मतलब है। तो सही आंसर हो जाएगा कंप्यूटर माउस ठीक से काम नहीं कर रहा, ये कारण इसका नहीं हो सकता है, है ना, तो ये नहीं पूछा है आपसे। अब विंडोज़ में अगला प्रश्न है, उपयोगिता यूटिलिटी द्वारा बनाई गई बैकअप फाइल को सहेजने के लिए किस प्रारूप का अपन उपयोग करेंगे। ये उपयोग करेंगे, ये लिखा है यहाँ पर उपयोग करेंगे, तो बैकअप फाइल ये है पूरे एक्सटेंशन, ये कहलाते हैं एक्सटेंशन। कोई भी फाइल रहता तो उसका एक्सटेंशन आपको कमेंट करके बताना कि एक्सटेंशन की जो साइज है कितनी रहती है। तो इसमें अपन करेंगे बैकअप के लिए चाहिए तो backup B K dot B K F, dot मतलब भूलिएगा डॉट बी के एफ। अब आपको यदि एग्जाम में उसको कंफ्यूज करना होगा तो देखिए ये तो इन्होंने सिंपल दे दिया, आपको देना होगा तो डॉट बी के एफ और एक ऑप्शन में दे देगा आपको बी के एफ। अब जल्दबाजी में मान के चलिए ये फर्स्ट ऑप्शन पे आप क्लिक करके भाग के आ गए, लेकिन डी ऑप्शन में डॉट बी के एफ भी था, तो ये सही माना जाएगा। यदि चारों ऑप्शन में डॉट नहीं लगा है तो फिर कोई आपका ये सही माना जाएगा, यदि ऑप्शन में ये है तो फिर आपको इस पर क्लिक करना है, जल्दबाजी में नहीं रहना है। अगला प्रश्न, कौन सा सुरक्षा संरक्षण का महत्वपूर्ण भाग फिर नहीं है? कोई भी आप देखिए नहीं, आपको इसी पेपर में देख लीजिएगा, पहले भी हमने कई वीडियो में बताया कि नहीं वाले क्वेश्चन और हाँ वाले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना। क्या पूछा है कि सुरक्षा उपकरण का भाग नहीं है, तो देखिए पहला आपको दिख रहा है कि आंसर इसका है। तो एंटीवायरस का समर्थन करने वाले की रैम की अधिक मात्रा बढ़ाना, भाई रैम की मात्रा बढ़ाने से आपके सिस्टम की स्पीड बढ़ेगी, ना कि एंटीवायरस उसमें बचेंगे। मजबूत पासवर्ड से आपका सिस्टम सेफ रहेगा, बिल्कुल सही है ना। आपदिक रूप से लिखा परीक्षा लॉगिन, मतलब आप टाइम टू टाइम उसको लॉगिन देखते रहें कि कोई अनाधिकृत लॉगिन तो नहीं हुआ, तो ये भी आपका सेफ्टी है। सिस्टम निर्देशिका में अनाधिकृत प्रोग्राम के लिए स्कैन करना, आप उसको स्कैन करें कि कोई अनाधिकृत प्रवेश कर तो नहीं पा रहा, फायरवॉल वगैरह। तो ये तीनों जो ऑप्शन है वो सिस्टम की भाग है सिक्योरिटी का। लेकिन आप एंटीवायरस का समर्थन करने के लिए रैम की मात्रा बढ़ाने से कोई संबंध नहीं। रैम सीधी बात है जो रैंडम एक्सेस मेमोरी है वो आपकी क्या कर देगी, उसमें स्पीड बढ़ाएगी, ना कि आपके एंटीवायरस से बचाएगी। तो ये जो है आपको भाग नहीं है, इसका आंसर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न जो है, हमले में सभी शब्दों या आमतौर पर उपयोग किए गए पासवर्ड या शब्द को उन शब्दों को घूमने की प्रक्रिया चक्र हो सकता है जब तक कि खाते का एक्सेस प्राप्त ना हो जाए। तो ये क्या है? क्रूर बल, ब्रूट फोर्स, मतलब ये फोर्सफुली आपके सिस्टम में क्या कर रहे हैं, अंदर लॉगिन कर रहे हैं, तो ये अलग अटैक कहलाता है ब्रूट फोर्स अटैक, या फिर इसको कहेंगे क्रूर बल, बल का प्रयोग करके आपके अंदर सिस्टम में घुस गए। अगला है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर पर पैची, फेंट, असमान या अंतःक्रियात्मक प्रिंट के समस्या को कौन सी क्रिया से ठीक किया जा सकता है? तो ये आप सभी लोगों ने करी होगी कि रिबन को जब बदलते हैं तो ये सारी समस्याएं आपकी दूर हो जाती हैं। जो लोगों ने कभी देखा होगा प्रिंटर को, तो उसमें रिबन को बदलने से जो है ये सारी समस्या जो भी आती है आपकी समस्याएं दूर हो जाएंगी। निम्न में से कौन ओ एस I layer वितरित सूचना सेवा प्रदान करती है? तो कौन सी, सभी पता है आपको, एप्लीकेशन लेयर जो है सूचना प्रदान करती है। इसकी ट्रिक भी है कि आज फिर सचिन तेंदुलकर ने दूध पिया, तो एप्लीकेशन लेयर, फिजिकल लेयर आपको बाद में जब लेयर वाला सेक्शन पढ़ाएंगे तब आपको इसमें डिटेल पूरी बताएंगे लेयर, और ट्रिक भी साथ में बचाएंगे। अब अगली है कि संपीड़न विधियों को व्यापक रूप से संपीड़न में वर्गीकृत किया जा सकता है, तो हानिकारक या हानिरहित। संपीड़न विधियों को हानिकारक या हानिरहित, मतलब कि कोई फाइल आपको कंप्रेसिंग करनी, कंप्रेस वाला मेथड बता रहे हैं। जब आप कंप्रेस करेंगे तो या तो उसकी हानि होगी, हानिरहित होगा या हानिरहित होगा। ये स्वच्छ मलिन कोई ऑप्शन ही नहीं, आप देख के यदि थोड़ा बहुत आपने पढ़ा होगा तो आपको तीनों ऑप्शन आराम से आप स्किप कर सकते हैं।
अगला है, जब आप किसी विशेष क्रम में क्रम में बहुदृष्ट दस्तावेजों को पृष्ठों को प्रिंट कराना चाहते हैं तो निम्नलिखित में किस विकल्प का उपयोग करेंगे। तो कभी आपने दुकान पर प्रिंट कराया होगी कोई बुक वगैरह, जैसे मान के चलिए आपको प्रिंट करानी है, इसको इसका पहले आंसर बता देते हैं कोलेट। अब कोलेट क्या है, तो इसको इस प्रकार से समझिए कि ये कोई डॉक्यूमेंट है, इसको आपको इसमें मान के चलिए पच्चीस पेज हैं। अब आपको इसकी पांच कॉपी बनानी, कितनी, पाँच। लेकिन क्या है, आपको उसको प्रिंट बार बार देना पड़ेगा। इसकी अपन किसका यूज़ करते हैं, कोलेट। कोलेट क्या करेगा, आपको क्रम बाई क्रम इसकी पांच कॉपी बना देगा, एक दो तीन चार पाँच। लेकिन तब तक आप कोलेट सेलेक्ट नहीं करेंगे और फाइव कॉपी सेलेक्ट करके रखेंगे तो क्या दिक्कत होगी आपको फिर <coughs> इसमें कि लाइन बाई, मतलब फर्स्ट पेज की वो पहले पांच बार कॉपी निकालेगा, फिर सेकंड पेज की पांच बार कॉपी निकालेगा, थर्ड पेज की पांच बार कॉपी निकालेगा। इससे बचने के लिए हम क्या है, आपको सिंपलेट पांच सेट मिल जाएंगे। तो इससे बचने के लिए अपन क्या करते हैं, कोलेट का यूज़ करते हैं। देखते तो पता है कोलेट कहाँ पर है, तो ये देखिए आप इसमें आप यहाँ देख पा रहे होंगे आप एक कोलेट का ऑप्शन ये है, देखिए क्लिक लगा हुआ है कोलेट का ऑप्शन। जब आप प्रिंट देते होंगे तो आपको प्रिंट पर यहाँ पर देते बताता है कि कौन सा प्रिंटर पे आपको सिलेक्ट करना है। वो पिछले क्वेश्चन में हम बता रहे थे ना डिफॉल्ट, देखिए यहाँ पर जैसे सेलेक्ट है एच पी का प्रिंटर वन वन सीरीज का, तो यहाँ पर आपको बता रहा है डिफॉल्ट। जो पिछले अभी हमने दो तीन क्वेश्चन पहले देखा था कि उसमें बता रहा था कि एक ऑप्शन नहीं हो सकता है, तो ये ऑप्शन था कि डिफॉल्ट सेट यहाँ पर नहीं था। उसके बाद देखते हैं पेज, तो आल पेजेस पर आप देखेंगे करंट नंबर ऑफ कॉपीज़, तो ये number of copies one copies two copies, यहाँ से आप प्रिंट देंगे। <coughs> अब मान के चलिए आपने यहाँ पर कोलेट वाले ऑप्शन पर क्लिक नहीं किया है, मान के चलिए यहाँ पर आपका क्लिक नहीं है, ये मिटा हुआ है ऐसा, तो अब क्या होगा, जैसे आपने कॉपी देंगे, मान लीजिए पच्चीस पेज या तीस पेज की कॉपी है, तो एक एक पेज बाई एक एक पेज वो कॉपी पांच बार निकालेगा, लेकिन आपको लाइन में इसमें मिल जाएगी। तो अब हमें लगता है इसमें आपको समझ में आ गया होगा। ये बाकी और ऑप्शन है प्रिंट पेज वाले पेज में, ये सारे कभी हम आपको कंप्यूटर पर इसका लाइव एग्जाम्पल दे के बताएंगे, जब लेक्चर पढ़ाएंगे तो हमसे आपको कंप्यूटर पर देंगे यदि आपका रिस्पॉन्स सही रहता है। तो चलो इसको आप समझ गए, इसका आंसर है कोलेट। ठीक, अब अगले बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है B W eight broadcast wave format लोकप्रिय आइडियो प्रारूप का विस्तार है। तो किसका विस्तार है, W A V wave audio, इसको कहते हैं वेव फॉर्म आइडियो, इसका फुल फॉर्म हो जाता है आपका wave form audio, wave form audio इसका लोकप्रिय है B W F broadcast wave format है ना, एम पी थ्री, इसमें एम पी थ्री में लगा के मत आ जाइए, गलत हो जाएगा। वेव वेव फॉर्म ऑडियो इसमें यूज़ करते हैं।
ये जो है यूनिक्स, यूनिक्स जब बताया था ओपन सोर्स सिस्टम है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, कि प्रत्येक फाइल में एक्सेस अनुमति विशेषताओं की निम्नलिखित श्रेणी क्या है। तो एक तो ऑनर परमिशन जिसका है, ग्रुप में परमिशन मिलती है, और अदर परमिशन। सिंपल सा क्वेश्चन था। अगला प्रश्न, इस टाइप के प्रश्न पी एस सी में काफ़ी पूछे जाते हैं। कौन सा इंटरनेट सर्च इंजन नहीं है? देखिए फिर से नहीं वाला प्रश्न पूछा गया, नहीं है। कौन सा नहीं है? गूगल सर्च इंजन क्या है, है कि नहीं है? है search engine. Yahoo search engine, Excite search engine, Safari क्या है? सर्च इंजन ना होकर क्या है? ब्राउजर है। क्या है? ब्राउजर है। सफारी क्या है? वेब ब्राउजर है। तो सर्च इंजन क्या नहीं है? सफारी। ठीक। अगला प्रश्न क्या है? What is M commerce? M commerce सीधी सी बात है मोबाइल कॉमर्स। जो भी आज आप सब यूज़ कर रहे हैं मोबाइल पर, वो सारा कुछ एम कॉमर्स के अंतर्गत आता है, मोबाइल कॉमर्स। मोबाइल पर जब आप व्यापार करने लगते हैं उस चीज़ को कहते हैं मोबाइल कॉमर्स, एम कॉमर्स। आप पूरा पेमेंट कर रहे हैं, जो भी सारा है आप चला रहे हैं, फ्लिपकार्ट, अमेजोन, पेटीएम, उस पर कुछ खरीदारी कर रहे हैं, कुछ सेलिंग कर रहे हैं, तो ये सारा आपका एम कॉमर्स कहलाता है। तो एडिटर या प्रोग्राम जिसमें डेवलपर को यह देखने की अनुमति होती है कि इंटरफेस या दस्तावेज बनाते समय अंतिम परिणाम कैसा दिखेगा। मतलब कि कुछ आप काम कर रहे हैं तो फाइनल उसमें क्या दिखेगा आपके लिए, वो चीज़ की अनुमति क्या कहलाती है? तो वो कहलाती है आपकी W S W by S I W by G. अब ये कह रहा हूँ ये क्या चीज़ है, पहली बार सुना होगा तो भाई ये कोई मीनिंग नहीं है, ये शॉर्ट फॉर्म में लिखा हुआ है। इसका मतलब होता है डब्ल्यू का what you see is what you get, what you get. तो W what you see is what you get, what you see what you you get, मतलब आप क्या देखते हैं और मतलब क्या आप इसमें पाते हैं। तो what you see what you get, तो ये उसका फुल फॉर्म काफ़ी एक बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसको आप देख सकते हैं, देख लीजिएगा। W what you see is what you get, what you see is what you get, अब क्या आप देखते हैं और क्या आप पाते हैं, तो वही ऊपर पूछा गया था आपसे। एडिटर प्रोग्राम डेवलपर को देखने की अनुमति देता है इंटरफेस या दस्तावेज बनाते समय अंतिम परिणाम कैसा दिखेगा।
अगला प्रश्न में बढ़ते हैं कि क्या है अगला प्रश्न। हाँ, ये आपका मैथ से मतलब कोष्टक पैरेंथेसिस की अनुमति के संचालन का सरलीकरण रूप है। तो आपने सिंप्लीफिकेशन जो है मैथ में पढ़ा होगा सरलीकरण, तो उसमें आपका बोर्ड माउस का रूल लगता है, तो ऐसे ही इसमें लगता है कोष्टक का पहले घातांक का, फिर गुणन या फिर आप विभाजन, फिर जोड़, फिर घटाव। ठीक, तो सिंपल सा क्वेश्चन था, लगा सकते हैं। इसके बाद है आपका प्रश्न, क्लिपबोर्ड पर चयनित पार्ट को काटने के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट क्या है? तो सभी को पता होगा कंट्रोल प्लस एक्स। कंट्रोल की दबाएंगे प्लस जब एक्स की, तो इसमें डाटा आपका दो काम कर जाते हैं। पहला तो आपका क्या हो जाता है, इसमें कॉपी हो जाता है और पेस्ट हो जाता है। तो कॉपी के लिए क्या है, कंट्रोल प्लस सी, और पेस्ट करने के लिए क्या की होती है, देखिए कंट्रोल प्लस सी, इससे आपका डाटा क्या हो जाएगा, कॉपी कॉपी हो जाएगा। और कंट्रोल प्लस we से क्या हो जाएगा, पेस्ट। इन दोनों का कंट्रोल प्लस we और प्लस सी दोनों का जो मिक्स रूप होता है, control plus C plus V, इन दोनों का जो है कंट्रोल प्लस एक्स, मतलब इसमें आपका डाटा कॉपी हो जाएगा और दूसरी जगह यहाँ से पेस्ट हो जाएगा। लेकिन यहाँ इसमें क्या फ़र्क है, यहाँ से डाटा हट भी जाएगा, जहाँ से आप कॉपी करेंगे वहाँ से कट हो जाएगा वो। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अपना, एम एस पावर पॉइंट में टेबल सेल में टैब स्टॉप सम्मिलित करने के लिए मुख्य संयोजन क्या है? तो कंट्रोल प्लस टैब जो है उसमें आप टैब स्टॉप करने के लिए टैब का इस्तेमाल करते हैं, तो कंट्रोल प्लस टैब दबाकर आप इसमें यूज़ करेंगे। अगला है कि प्रेजेंटेशन के दौरान एम एस पावर पॉइंट में कंप्यूटर में टास्क बार को देखने के लिए, तो सिंपल सा है, टास्क बार मतलब कंट्रोल प्लस टी दबाना है। टास्क बार से ही समझ में आ रहा है कि टास्क बार को देखने के लिए कौन सा दबाएंगे, तो कंट्रोल सारे में है, कंट्रोल प्लस टी। अल्ट से कोई भी काम फंक्शन होता है, कंट्रोल फंक्शन से फीस होती है। कंट्रोल जब अल्ट दबता है तो कंट्रोल के साथ दब के दबेगा आपका। एम एस एक्सेल में डेटा के दो सेट की तुलना करने के लिए, डेटा को मतलब दो सेट दे रखे हैं आपको, उनको तुलना करना है तो चार्ट को पोलार एरिया चार्ट से अध्यारोपित किया जाता है, तो स्पाई चार्ट से आप इसको यूज़ करेंगे। कौन सा चार्ट? Spy chart. आपने कभी इसको यूज़ किया होगा, वरना उसको कंप्यूटर नहीं बना बता दे स्पाई चार्ट आप कैसे इसमें यूज़ करते हैं, तो भी आप उत्तर याद रखिए स्पाई चार्ट। अगला प्रश्न देखते हैं, एम एस वर्ड में चयनित टेक्स्ट के केसिंग को बदलने के लिए कुंजी संयोजन का प्रयोग करें। अब केसिंग मतलब जो ये वर्ड है केसिंग क्या है, ये ये एक वर्ड केसिंग, केसिंग मतलब होता है लोअर केस अपर केस। मान के चलिए <coughs> ये जो आपका वर्ड लिखा हुआ है proficiency in general I T skills, तो यहाँ से जी जो है हमें कैपिटल बनाना है या लोअर केस या अपर केस, ये अपर केस या आपका lower case, upper case lower, कोई वर्ड लिखा है ऐसे लिखी लिखी चल के मान के चलिए इंडिया, तो इसका फर्ट इंडिया is great है ना, तो जी बड़ा बनाना है हमें, तो इसमें शिफ्ट प्लस एफ थ्री का यूज़ करेंगे तो ये शॉर्टकट की आपकी हो जाती है, वरना आपको ऊपर जाएंगे तो फिर आप उसमें <coughs> उसका यूज़ करके कर सकते हैं। तो शिफ्ट एफ थ्री इसका यूज़ होता है केसिंग के बदलने के लिए, upper case lower case. Email का आविष्कार किसने किया था? तो सभी को पता है रे टॉमलिंसन ने। किसने करा था? रे टॉमलिंसन ने, रे टॉमलिंसन ने इसका यूज़ किया था। अगला पूछा गया है, दो देखिए आविष्कारक से पूछे गए, ऊपर पूछा गया ईमेल का आविष्कार किसने किया था, इसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल, और डब्ल्यू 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 तो वर्ल्ड वाइड वेब, इसके किसने करा था? टिम बर्नर्स-ली ने। कब? नाइनटीन नाइंटी या नाइनटीन एट्टी नाइन, और लगभग इन दोनों के बीच में इन्होंने इसका यूज किया था।
अगला देखते हैं, अगला क्या है, ये एम एस वर्ड दो हज़ार तीन में दस्तावेज की छपाई करते समय सामान्य पृष्ठ के दाईं बाईं के लिए डिफ़ॉल्ट विकल्प का चयन करते समय पृष्ठ का मार्जिन पूछा है, तो इसका रहता है मार्जिन सवा इंच, ये सवा इंच का ये है वन पॉइंट टू फाइव, हाँ तो ये जो है आपका, हाँ ये दिया है वन पॉइंट सवा inch one point two five का इसमें आपका मार्जिन रहता है। जो दाएं बाएं पृष्ठ में पूरा आपकी पृष्ठ में जो मार्जिन रहता है ये कितना रहता है, सवा इंच का मार्जिन रहता है, ठीक है।
अगला देखते हैं, निम्न में बाइनरी नंबर एक हज़ार दो का पूरक क्या है। चलो इसको देखते हैं, आ, किसका पूछा है बाइनरी नंबर का, इसको हम बाद में बताएंगे आपको, लेकिन अभी यहाँ इसको बता देते हैं फिर, क्योंकि पूरा लेक्चर देखेंगे तो इसमें एक लेक्चर कंप्लीट लगेगा, लेकिन अभी इसको हम आपका सॉल्यूशन करके दिखा देते हैं, यहीं पर दिखा देते हैं इसको। एक हज़ार का क्या पूछा है, सेकंड पूरक, इसको इंग्लिश में कहते हैं कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट्स, इसको ऊपर इंग्लिश में पढ़ेंगे, two's complement, two's complement, ones complement, zeros complement. तो यहाँ पर हम देखने वाले हैं एक हज़ार का टूस कॉम्प्लीमेंट। पहले इसको कैसे करेंगे अपन टूस कॉम्प्लीमेंट के लिए, तो देखते हैं। देखो इसमें पहले अपन इसको लिखते हैं वन जीरो जीरो जीरो, इसका आपको निकालेंगे पहले अपन वंस कॉम्प्लीमेंट। वंस कॉम्प्लीमेंट में क्या होगा, जस्ट इसका अपोजिट, इसका अपोजिट, इसका अपोजिट, इसका अपोजिट, मतलब जहाँ जीरो वहाँ वन, जहाँ जीरो वहाँ वन, जहाँ जीरो वहाँ वन, और जहाँ वन वहाँ जीरो। ये इसका क्या हो जाएगा, वंस कॉम्प्लीमेंट। हमसे क्या पूछा है, टूस कॉम्प्लीमेंट। टूस कॉम्प्लीमेंट में क्या करेंगे अब हम, ये सेम वैल्यू इसको हम यहाँ लिख रहे हैं, सेम वैल्यू है,
जीरो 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 नहीं, ये जीरो वन वन वन, ये हमने यहाँ की वैल्यू आपकी यहाँ लिख दी। ये वंस कॉम्प्लीमेंट हो गया आपका। वंस कॉम्प्लीमेंट पूछा होता तो आपका आंसर ये हो जाता, यदि वंस कॉम्प्लीमेंट पूछा होता तो आपका आंसर ये हो जाता। हमें निकालना है टूस कॉम्प्लीमेंट। अब हम इसमें क्या कर देंगे, वन ऐड कर देंगे तो हमारा ये टूस कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। अब हम इसको क्या कर देंगे, प्लस वन और वन क्या आ जाएगा, जीरो। कितना कैरी आ जाएगी, मतलब हासिल आपकी वन और वन, या कैरी वन आ जाएगी, तो वन और वन फिर दोबारा से जीरो, फिर वन और वन, तो फिर यहाँ कैरी कितनी हो जाएगी, जीरो, और इसकी यहाँ हो जाएगी कैरी शिफ्ट वन, तो ये हो जाएगा वन। तो ये आपका फिर फाइनल आंसर ये निकल के आ गया टूस कॉम्प्लीमेंट, जो कि आपका दिया है ऑप्शन सी में। आया समझ में कि नहीं आया समझ में? अभी आपको एक बार वीडियो को फिर से देखना तो आपको समझ में आ जाएगा। बाकी इसका हम पूरा कन्वर्जन आपको एक कंप्लीट अलग लेक्चर बताएंगे, तब आपको और क्लियर हो जाएगा। I think समझ में आ गया होगा, काफ़ी ईजी भी मैं बताया है। पहले हमने इसका निकालेंगे, रिवर्स में कर देंगे, एक बार फिर देखते हैं। इसको कर देंगे पूरे नंबर को रिवर्स में, ये वंस कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। Then उन जो नंबर आया वंस कॉम्प्लीमेंट, उसमें हम प्लस वन कर देंगे, केवल यहाँ वन, ये कैरी आपकी शिफ्ट होती जाएगी, जो हासिल आपकी आती है वो शिफ्ट होती जाएगी और ये आपका ये कॉम्प्लीमेंट आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं अगले वाले प्रश्न पर। अगले में क्या दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सी कुंजी सेल में कंटेंट को संपादित करने के लिए, संपादित मतलब होता है एडिट करने के लिए, तो आप कौन सी कुंजी का उपयोग करेंगे। तो सभी को पता है कि एफ टू दबाएंगे तो एफ टू से कोई भी आप चीज़ को एडिट कर सकते हैं। जैसे मान के चलिए ये कुंजी लिखी है सेट फिफ्टीन, हमें यहाँ लिखना है सेट फोर्टीन लिखना है मान के चलिए, तो हम एफ टू यहाँ ले जाकर एफ टू कुंडी कुंजी मतलब जो बटन रहता है कंप्यूटर में आपका, वो प्रेस कर देंगे उसको आप, तो आप इसको एडिट कर सकते हैं। तो ये कहना चाह रहे हैं उसको। पेपर स्रोत सेटिंग डायलॉग बॉक्स में मिलने वाली विशिष्ट फाइल ट्यूनिंग नियंत्रण है, क्योंकि यह प्रिंटर को क्या बताता है कि किस पेपर ट्रे से ले जाना है, किस पेपर ट्रे से ले जाना है। अब ये प्रिंटर वाला चैप्टर जब आपको एक कंप्लीट लेक्चर देंगे तब आपका आंसर आपको बिल्कुल आराम से लगा सकेंगे। अभी आपको पूरा पेपर ट्रे समझाना पड़ेगा कि क्या है, कहाँ यूज़ होती है। तो अभी आप इतना याद रख लीजिए किस पेपर ट्रे में जाना है। ये प्रिंटर चैप्टर में हम कंप्लीट पढ़ेंगे इसको। इमोटिकॉइंस का वास्तविक रूपांतरण डिग बैट समकक्षों के लिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की सुविधा के माध्यम से किया जाता है, तो ऑटो करेक्ट। इमोटिकॉइंस का मतलब होता है इमोजीज जो आपकी रहती है ना, इमोजीज ऐसी गुस्से वाली ना है, ऐसी वाली, हंस रहा है कोई रो रहा है, तो इमोटिकॉइंस कहलाते हैं, इमोटिकॉइंस। <coughs> तो इसको अपन ऑटो करेक्ट से कर सकते हैं प्रस्तुत।
अगला है एम एस एक्सेल दो हज़ार दस और तेरह में मैक्रोज को कैसे सक्षम किया जाता है।
मैक्रोज के माध्यम से हम एम एस ऑफिस को थोड़ा ईजिली बना सकते हैं। तो इसको क्या करेंगे, फाइल पर जब आप आएंगे तो ऑप्शन ट्रस्ट सेंटर और ट्रस्ट सेंटर सेटिंग पर जाएंगे और इसको जब आप कंप्यूटर बताएंगे तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा मैक्रोज का यूज़ अपन कहाँ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा होता है मैक्रोज यदि आपने पढ़ा होगा। बाकी इसको हम बताएंगे आपको डिटेल में, अभी आप इतना याद रखें इसमें। अगला है एम एस ऑफिस एप्लीकेशन में जो पंक्तियों कॉलम में, पंक्तियों और कॉलम में जो व्यवस्थित करता है तो कौन कहलाता है, ऐसा क्या रहता है, एक्सेल। और इसके बीच की जो एक रो वो रहती है, दोनों के मील रो और कॉलम का एक बिंदु, तो इसको क्या कहते हैं अपन, सेल, <coughs> एक्टिव सेल। <coughs> जिस पे हम काम कर रहे थे वो क्या कहलाता है, एक्टिव सेल। तो एम एस ऑफिस में आपको पता है। अगला हो जाएगा <coughs> ओपन टाइप जो है, ओपन टाइप फॉन्ट के दो प्रकार क्या हैं, तो टाइप वन और टू टाइप फॉन्ट जो इसके ऑप्शन हैं दो। अगला है कि कीबोर्ड शॉर्टकट को विंडो एक्सप्लोरर फाइल को खोलने के लिए आपने किस कीबोर्ड का शॉर्टकट का उपयोग करेंगे, तो सभी को पता है विंडो प्लस ई। विंडो की जो आपकी बनी रहती है कंप्यूटर में, कीबोर्ड में, यहाँ सबसे नीचे सेकंड नंबर पर बनी रहती है, उसको प्रेस करेंगे और ई की ई आपकी लगभग यहाँ बनी रहती है, दोनों को साथ में प्रेस करेंगे जब आप, तो आपकी जो फाइल है वो ओपन हो जाएगी विंडो एक्सप्लोरर।
अब बढ़ते हैं अगले वाले प्रश्न पर। शॉर्टकट कीज़ आप लोग ध्यान से देखिएगा। माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ में दबाने से प्रोग्राम में सक्रिय टैब या विंडो बंद हो जाएगी, जो एक से अधिक टैब या विंडो खोलने को समर्थन करता है। तो control plus F four, alt F four से आपकी कंप्यूटर को भी आप बंद कर सकते हैं, अल्ट प्लस एफ फोर से। तो यहाँ पर कंट्रोल एफ फोर से भी आप कर सकते हैं। अगला है वो लास्ट क्वेश्चन है, एम एस वर्ड में स्वचालित रूप से उन टेक्स्ट के पहले या बाद में ब्रेक लगाता है, जैसे नया पेज ओरिएंटेशन होता है तो उसको क्या कहते हैं, सेक्शन। ठीक है,
तो यहाँ हमारा ये पेपर फिनिश होता है। इसके बाद रीडिंग कंप्रहेंशन का पार्ट है, यहाँ पर लगभग हमने बावन क्वेश्चन सॉल्व करे हैं। <coughs> इसमें कोई डाउट है आपको तो बताइएगा आप, उसका हम डिटेल में फिर आपको एक्सप्लेन करेंगे। तो सीपीसीटी की तैयारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपके लिए C P C T typing plus theory दोनों लेक्चर आप जल्द ही लाने वाले हैं, तो सीपीसीटी की आपको दोनों लेक्चर मिलने वाले हैं। इसमें हम आपके लिए मैथ भी साथ में टॉपिक बता देंगे, प्लस रीजनिंग के भी, और कंप्यूटर की थ्योरी ये कंप्लीट हो जाएगी, और टाइपिंग आपको हम कल से वीडियो आनी मिल जाएंगी। तो सपोर्ट जैसा आपका रहेगा वैसे ही आपको वीडियो मिलती जाएंगी। इसके बाद आपका रीडिंग कंप्रहेंशन है, इसको हम अगली वीडियो बताएंगे, और जो भी मैथ का सेक्शन है इसमें आपका, और इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। <coughs> उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो ये सारी आपको पीडीएफ मिल जाएगी वहाँ पर, फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आप उसको डाउनलोड करके रख सकते हैं। और वीडियो में कोई डाउट है तो बताएं। बाकी आज की वीडियो में इतना था। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और लाइक ज़रूर कर दें ताकि हमें पता चले आपको वीडियो पसंद आ रही कि नहीं आ रही है। और कोई डाउट है तो आप बेझिझक कमेंट करके पूछ सकते हैं। सीपीसीटी से रिलेटेड कोई डाउट है तो सारा कुछ आप पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही था, दीजिए धन धन्यवाद।